हालो गाईज, वेलकम टू माई चैनेल गैजिस अफ आयरुवेदा एंड हेल्थ टिप्स में तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, आज का टॉपिक है नीन ना आने की समस्वा में रामबान हैं इन चार चीजों का सेबन दबाईयों की जरूरत नहीं परेगी आपको कोरोना संक्रमन के चलते लोगों को कई तरह का गंबिर समस्वा का सामना करना पड़ा स्वास्त विससगों के मुताबिक इस दौरान लोगों में रीदाय और फेफरों से सम्मंधित रोगों के मामले तेजी से बरे हैं कोरोना ने लोगों की निंद को भी बुरी तरह से प्रभवित किया है यही कारण है कि संक्रमन के कारण लोगों में अनिद्रा निंद से सम्मंधित एक वीकर है जिसमें लोगों के निंद नहीं आती है या निंद बार बार तूट जाती है लिहाज अवेक्ति पुरे दिन ठका हुआ मैसुस करता है अनिद्रा ना केबल आपके उर्जा के स्तर साथ ही मनोदसा, स्वास्त कारिय की समता और जिबन की गुनवत्ता को भी खरब कर सकती है डक्टरों के मुतबिक सभी लोगों के लिए रोजाना परजप्त नींद लेना बेहत ज़रूरी होता है येज़ेट लोगों को रात में साथ से आठ घंटे की नींद आवसकता पूरी करनी चाहिए येदि आप ऐसा करने में कठीनाई मैसूस करते है तो सब्धन हो जाईए आप अनिद्रा के सिकर हो सकते है इस समसा को ठीक करने के लिए वैसे तो कई तरह के उपचर उपलब्ध है तो आपके मन में सबल उठता है कि क्या है वो उपचर आईए इस वीडियो में हम प्राकृतिक उप्चर की वीधियों में खान-पान की कुछ ऐसी चीजों के बारे में जानते है जिनका सेबन करना अनिद्रा के रोगियों के लिए काफी फायदे मंद होगा स्वास्त विससक्गों के मुताबिक जिन लोगों को नीन्द से जुरी समस्यों की सिकायत होती है उन्हें रोज सोने से पहले गरम दूद में हल्दी मिला कर पीना चाहिए दिमाग और सरीर को आराम देने में गरम दूद को बेहत ही लाबकरी माना जाता है विससक्गों कहते है कि दूद में ट्रिप्टोफन होता है जो नींद को बड़बा देने में लापकरी माना जाता है वो ही हल्की सरीर की मेरम मत करके सरीर को आराम दिलाती है एक कप गड़म दूद में आप एक या अधा चम्मच हल्दी पाउडर मिला कर सोने से पहले उसका सेबन करे ये अनिद्रा की समस्या को दूर भगने में मदद करेगी केले को अनिद्रा की समस्या में बहुत प्रभवी माना गया है इसमें मौझूद खनीज जैसे आईरोन, कैल्शियम और पोटेशियम अच्छी नींद में सहायक होते है बेट पर जाने से कम से कम एक दो घंटा पहले आप केला खा सकते है नींद की समस्या को दूर करने के साथ केला का सेबन स्वास्त के लिए भी काफी फाइदे मन माना जाता है आहर में केले को सामिल करके आप कई प्रकर के लाप प्राप कर सकते है अच्छी नींद के लिए केसर भी बहुत उपयोगी होता है इसमें कई तरह के गून होते है जो अनिद्रा के इलाज में मदद करते है रात को सोने से पहले दो चुटकी केसर एक कब गरम दूद में मिला कर पिए इससे बहतर नींद आएगी और सुबह उटकर अब फ्रेस मैसूस करेंगे केसर तोचा और मस्तिस के लिए भी काफी फायदेबन माना जाता है दूद और केसर का सेबन सरीर के लिए बहुत लाबदायक होता है घरो में मसाले के रूप में प्रायोग में लाया जाने बाला जायफल कई ओसदियोगुनों से भरपूर माना जाता है इसकी इस्तेमाल से अनिद्रा की समस्ता खतम होती है इसके लिए आप एक कप गरम दूद में एक दो चम्मत जायफल पाउडर मिलाए और सोने से पहले उसका सेबन करें ये अनिद्रा के अलबा अपच और अपसत के इलाज में भी उपयोगी है जायफल याने नाटमेग में मौजूद ओसधियोगून फेफरे और बलाट की सुद्धता के लिए भी फाइदे मन माना जाता है तो गाईज आज की वीडियो में एही पेंट करती हूँ अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा और हेल्फल लगता है तो सब्सक्राइब जरूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और व्यूटी रिलेटेड और जान करी मिले मिलती हो और एक इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ